नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को छठ पर्व की ढेरों शुभकामनाएँ। माता छठ हम सभी पर अपनी कृपा बनाए रखें, सूर्य भगवान हम सभी को स्वस्थ रखें और हमारा मान सम्मान इस समाज में बढ़े। इसी आशा के साथ मैं आज का ये वीडियो लेकर के आई हूँ। इससे पहले मैंने एक वीडियो दिया था कि हमें छठ पर्व में किस किस पूजन सामग्री की आवश्यकता होती है, पूरा डिटेल में बताया है। आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हमें सूप जो होता है वो कैसे भरना होता है। तो देखिए, जो भी आप सूप लेकर के आएँ, बांस का लेकर के आते हैं, वैसे तो हर साल नया लाया जाता है ये, तो इसे आप अच्छी प्रकार से धुल लीजिएगा। देखिए, सूप अपनी मान्यता के अनुसार चढ़ाए जाते हैं। कोई एक सूप शाम के अर्घ में, एक सुबह के अर्घ में चढ़ाते हैं, कोई जोड़े से भी चढ़ाते हैं और कोई पाँच पाँच सूप भी चढ़ाते हैं। तो एक तो कम से कम चढ़ाया ही जाता है। तो इस तरीके से आप साफ़ कर लीजिए और उसके बाद में हम जितने भी फल और सब्जियां लाए हैं ना, उनको इस तरीके से अच्छे प्रकार से धुलते हैं, क्योंकि छठ मैया के पर्व में साफ़ सफाई का बहुत ज़्यादा विशेष ध्यान रखा जाता है। जैसे कि ठेकुआ बनाया जाता है ना, उसके लिए गेहूँ, पूरा पुराना तरीका तो यही है कि गेहूँ को अच्छी प्रकार से धुल करके और बहट करके ही उसे सुखाया जाता है, ताकि कोई पक्षी भी उसमें चोंच ना मार के जाए, और खुद ही पीसा जाता है। नए चूल्हे पर नए बर्तनों में भोग बनाया जाता है। तो इतनी स्वच्छता का ध्यान रखा जाता है। तो इसीलिए, क्योंकि देखिए फलों पे डस्ट आदि लगी रहती है और तरह तरह के हाथ लगते रहते हैं, तो अच्छी प्रकार से सारे फलों को और सब्जियों को हम धुल लेते हैं। और इसके बाद में हम अपना जो सूप है उसे सजाएंगे अच्छे प्रकार से। अगर आप डाले में भर के ले जा रहे हैं तो सेम इसी प्रोसेस से आप डाला भी सजा सकते हैं। तो देखिए, इस तरीके से आप कोई भी लाल रंग, महावर, यहाँ मैं महावर जो मेरा आलता है उसको यूज़ कर रही हूँ। सूप को अच्छी तरीके से सजाया जाता है इस तरीके से। चारों ओर कोई भी आप डिज़ाइन बना सकते हैं, स्वास्तिक बना सकते हैं, अष्टदल कमल, कुछ भी जो चाहें वो आप बना दीजिए, क्योंकि देखिए स्वास्तिक बहुत शुभ माना जाता है। उसके बाद में ऐपन या फिर आप हल्दी और चावल के आटे को मिला करके इस तरीके से आप पांच लाइनें ज़रूर बना लीजिएगा और इससे हम सजाएंगे अच्छे तरीके से सूप को। तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। इस तरीके से सूप को और डाले को भी सेम सजाया जाता है। डाले में बस नीचे लाल वस्त्र बिछाया जाता है, उसके ऊपर ही सब सामग्री रखी जाती है। अब जो भी हम सामग्री रख रहे हैं ना, नारियल, उसके ऊपर भी हम इस तरीके से टीका लगाएंगे। इस तरीके से देखिए, देखिए हमारा सूप छोटा है तो हम एक एक सामग्री ले रहे हैं। अगर आपकी परंपरा है कि आपको डबल डबल सामग्री लेनी होती है तो आप डबल डबल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने नारियल और मीठा नींबू जो होता है वो ले लिया है, और कच्ची हल्दी और कच्ची यहाँ पर हमने अदरक ले ली है, यानी कि हरी जो होती है वो, और यहाँ पर अनानास भी हमने ले लिया है। तो इसमें हमें सभी फलों को, सब्जियों को इस तरीके से जमाना होता है अच्छी प्रकार से। इस तरीके से सारी सब्जियां हम रख देंगे, मूली, सेम और यहाँ पे शकरकंद और जलफल जिसे हम सिंघाड़ा भी बोलते हैं वो यहाँ पर रख देंगे। कमरख या अमरस भी कहते हैं कहीं पर, और अरबी इस तरीके से रख देंगे और साथ में सुतनी होती है वो, जो भी ऋतुफल होते हैं और सीताफल यानी कि जो जिसे हम शरीफा बोलते हैं और कच्चे केले और पक्के केले जो भी होते हैं, यानी कि जितनी भी मौसमी सब्जियां होती हैं ना वो सब इसमें रखी जाती हैं। तो इस तरीके से एक सूप सजाया जाता है। तो यानी कि अलग-अलग सूपों में इस तरीके से अलग-अलग हमें सामग्री लगेगी, शाम के अर्घ के लिए भी और सुबह के अर्घ के लिए भी। पंचमेवा का प्रसाद रखेंगे और ये लाल पेपर होता है, ये ज़रूर रखा जाता है। और पीला सिंदूर ऑरेंज वाला वो रखा जाता है पूजा में, कलावा रख लें। और इसी के साथ में ये चंदन की लकड़ी होती है, हवन के लिए अलग से भी ली जाई जाती है और इसमें भी थोड़ी सी शुभता के लिए हम डालते हैं। और ये साठी का चावल होता है, लाल वाला चावल होता है, इसको थोड़ा सा डाल देंगे, बाकी हम अलग से पूजा के लिए लेकर के जाएंगे डाले में। ये मैं सूप जिससे हम अर्घ्य देते हैं वो आपको विधि बता रही हूँ कैसे हमें सजाना होता है। तो देखिए हमने यहाँ पे कद्दू की सब्जी भी रख दी है और इसके बाद में ठेकुआ जो कि हम गेहूं के आटे से और गुड़ से बनाते हैं और ये देसी घी में ही बनाया जाता है। ठेकुआ रख देंगे और साथ में दो दीपक रख देंगे। तो इस तरीके से किसी के यहाँ पर एक दीपक भी लिया जाता है, देसी घी का ही प्रयोग किया जाता है इस पूजन में, क्योंकि भोजन भी इसी में बनाया जाता है। साथ में हम अगरबत्ती ले लेंगे। इस प्रकार से आप चाहते हैं धूप बत्ती भी ले सकते हैं, लेकिन इसमें जो हमारा सूप है उसमें धूप बत्ती हम कहाँ लगाएंगे। तो देखिए इसके बाद में इस सूप को हम देखिए यहाँ पर फूल अर्पित कर देते हैं। सूप को हम लाल या किसी भी पीले वस्त्र से, कोरे वस्त्र से ढक करके हम इसे घाट पर ले जाते हैं। अब अगरबत्ती को हम लिटा के रख देते हैं जब तक हम पूजन अर्घ नहीं देते हैं। तो इस तरीके से जो भी फूल आपके पास उपलब्ध हो वो फूल भी हम यहाँ पर पूजन में रख लेते हैं। गुड़हल का पुष्प सूर्य की उपासना में बहुत मेन माना जाता है, तो गुड़हल का पुष्प भी आप यहाँ पे अर्पित कर सकते हैं। मैं गुलाब का फूल यहाँ पर अर्पित कर रही हूँ। तो इस तरीके से छठ मैया के पूजन में हमें इस तरीके से सूप सजाना होता है। सेम इसी तरीके से जो डाला होता है ना, डाले के अंदर हम सारी सामग्री को भर के ले जाते हैं और घाट पे जा कर के हम इस सूप को सजाते हैं। तो घर से भी आप सूप सजा सकते हैं। और उसके बाद में देखिए गंगा जल का छींटा ज़रूर हम सारी सामग्री पे दे देंगे और उसके बाद में हम प्रार्थना करेंगे, क्षमा याचना करेंगे और हमारे इसमें किसी भी प्रकार की यदि कमी रह गई है उसके लिए आप इसमें दक्षिणा अवश्य रूप से रख लीजिएगा, इक्कीस इक्यावन जितनी भी हो सके। तो उससे जो भी कोई सामग्री कम रह गई है वो कमी दूर हो जाती है। तो इस तरीके से हमें सूप सजाना होता है। अब ये जो सूप हमें सजाना होता है अच्छी प्रकार से शुद्ध होकर के, स्नान करके और बिना कुछ खाए पिए ही हमें ये सूप सजाना चाहिए। और इसी के साथ में देखिए अगर आप हर साल बांस का नया सूप नहीं लेना चाहते हैं तो आप एक बारी पीतल के सूप खरीद के रख सकते हैं। हर साल उन्हें शुद्ध करके आप उनसे अर्घ्य दे सकते हैं। लेकिन अगर आप बांस का सूप लेते हैं तो आपको हर साल ये नए लेने होते हैं। अब आप इसी में सामग्री में आप यहाँ पर गन्ना भी रख सकते हैं, गन्ने के टुकड़े भी इसमें सूप में रखे जाते हैं। साथ में लौंग और कच्ची मूंगफली भी यहाँ पे रखी जाती है। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल और ज्ञानवर्धक लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में छठ मैया की जय आप अवश्य लिखें। सूर्य भगवान और छठ मैया हम पर अपनी कृपा सदा सर्वदा बनाए रखें, इसी आशा के साथ विदा लेती हूँ। जय हो छठ मैया।